तो भाई आज के हमारा छटा एपिसोड होने जा रहा है, जो साइंस की क्लासीज हैं, उसकी जो हमारी फिजिक्स का हमारा पोर्शन हमने उठाया था, 11th का फिजिक्स, तो 11th का फिजिक्स का हमारा आज का लास्ट चेप्टर होने जा रहा है, यानि कि 6 लेक्चर्स में हमारा य ठीक है तो यहाँ पर आज हम ग्रेविटेशन पढ़ने वाले हैं लेकिन ध्यान दे दोस्तों अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर पहले बार आये हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि यहाँ पर आपको जो है वो जन्रेवन कंट्रेट दिया जाता ह है और जदा से जदा आपकी हेल्प की जाती है तो भाई साब अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर सब्सक्राइब करें या आपने आज तक बहुत बार वीडियो देखी है सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर दो यार चलो ग्रेविटेशन को हम अक्सर क काज करती है मतब इससे क्या होता है objects with mass attract with another मतब यह हमारी एक ऐसी force होती है जिसकी वज़े से एक object और मतब दो object जो एक दुसरे के को attract करते है मतलब कहने का यह है यही gravitation एक ऐसी force होती है जिसकी वज़े से एक body के अंदर क्या होता है weight होता है याद रखेगा दोस्तों बहुत important point है तो कहने के मतलब यह है कि भाई अगर आपका weight 70 kg है तो मतलब वो gravity की वज़े से gravitation की वज़े से आपका weight 70 है तो gravitation अगर gravity नहीं होती तो शायद आज हम सारे उड़ रहे होते आसमान में होते है पता नहीं किस दुनिया में होते तो जमीन के अंदर gravity है gravity means एक force है जो attract करती है object को खीच दी है अपनी तरफ नीचे की तरफ और उसके खीचने की वज़े से उन objects के अंदर एक force generate होती है objects के अंदर force उनके weight की तरह weight की जो है वो वज़े से generate होती है माल लीजिए अगर एक तरफ 10 kg का object है दूसरी तरफ से 5 kg का object है तो यहाँ पे सिदा सिदा साब साब दिखाई दे रहा है कि भाई जो 10 kg का object है इसके अंदर ज्यादा gravity है और 5 kg के object के अंदर come gravity है तो इसको हम बोलते है gravitation ठीक है तो यहाँ पे जो है वो gravitation का formula किसके बराबर होता है f is directly proportional to m1 m2 upon r square तो जब हम is equal to a proportion को directly proportion को हटा देते हैं तो यहाँ पे बनता है g m1 m2 upon g m1 m2 upon r square तो इसको हम बोलते हैं क्या law of gravitation gravity is one of the four fundamental forces of the universe along electromagnetism stronger nuclear force and weak nuclear force यह crucial play करती है हमारे objects को हमारे objects जो है वो यहाँ पे चलते हैं बोलता है कि earth का जो gravitation force pulls everything towards the center of the earth मतब यह जो object होती है यह सब को खीचती है कि भाई तू भी इदर आ तू भी इदर आ सारे अंदर आ जाओ अंदर घुच जाओ इदर आ अंदर मतब सारों को खीचती है अपने center की तरफ because of this force the table, chairs, books, tables, rooms stay in the place अब इसी force की वज़े से एक ही जगा पे वो सारे books और tables वो सारी चीज़े रहती है law of gravitation क्या होता है कि बोलता है यह कैसे एक object जो है वो या mass distribution एक object का किस तर इंटरेक्ट करता है with each other एक दूसरे के साथ कैसे जो है वो objects interact करते हैं throw the force of gravity, gravity के force से कैसे इंटरेक्ट करते हैं Sir Isaac Newton जो है वो उन्हें formulate किया fundamental laws of gravitation in the late 17th century तो उन्हेंने एक fundamental laws of gravitation जो है वो late 17th century में formulate किया इसको हम बोलते हैं law of gravitation यहाँ पर आप देख सकते हैं आचा आचा वो आपने कहानी सुनी होगी कि बाई Newton एक बार सेब के द्रकत के नीचे गिरा था सारी माफ कीजिएगा बैठा था और द्रकत के नीचे कुछ पढ़ रहा था अब क्या हुआ कि सेब उसके सर के उपर गिर गया जैसे ही सेब Newton के सर के उपर गिर गया तो Newton को लगा कि भाई ये सेब मेरे सर पे गिरा ये उपर क्यों नहीं गया ये उधर क्यों नहीं गया ये हवा में क्यों नहीं उड़गा ये इस तरह से नाचने क्यों नहीं लगा ये सीधा नीचे ही क्यों आया नीचे आते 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 ये नीचे गिरा क्यों ये इसके पीछे खोज करते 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 उसके बाद न्यूटन ने फिर अपना law जो है वो ग्रेविटेशन उसने फिर ये कानून दिया ये एक कुदरत का कानून है जिसकी वज़े से सारे अबजेक्ट्स को सेंटर आप दे ग्रेविटी की तरह खीचा जाता है उसको हम बोलते हैं न्यूटन्स लाफ ग्रेविटेशन आपको याद आ गया समझा गया होगा इसको हम इ अब इसको आप हटा दीजिए तो f is inversely proportional to r square तो इसको हम बोलेंगे inverse inverse square लाफ बोलेंगे ठीक है तो इसका मतब यह हुआ कि मतब दो अबजेक्ट है दो अबजेक्ट है यहाँ पे दोनों अबजेक्ट के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगी ठीक है ग्रेविटेशनल फोर्स की स्ट्रेंथ जो होगी वो कितनी होगी वो सारी की सारी जो है वो डिपेंड करेगी उसके उन्हों दोनों के डिस ज्यादा है तो force gravitational force जो है वो कम होगी याद रखेगा अगर उन दोनों objects के बीच में distance जो है वो कम है तो उनके बीच में जो है वो force ज्यादा लगेगी ठीक है याद रखेगा तो उसके बाद next करते हैं बात Kepler's law, Kepler law क्या बोलते है, सबसे पहला law उसको बोलते है Kepler's law of eclipse, यह बोलते है कि each planet orbits the sun in elliptical part with the sun is one of the two focal ellipse, in other words, planetary objects are not perfect circles but are elongated eclipse, मतब पहला कुछ समझा है, उड़ गया ना, मतब हवा में गया ना, समझो, सुनो, सुनो मेरी बात, Kepler ने जो पहला ला दिया, उसने कहा कि भाई साहब, यह जो सूरज है ना, सूरज के around सारे जो जितने भी planets गूमते हैं, वो circular path में नहीं गूमते हैं, वो elliptical path में गूमते हैं, और अंडे की शाकल की path में जो है, वो क्या करते हैं, घूमते हैं, तो हम क्या बोलते हैं, उसको, Kepler first law हमने उसको नाम दिया, ठीक है, उसके बाद, यहां पे, जो है, वो यहां पे बताया जा रहा है, इसको आपको आप लोगों में से बहुत तरह लोगों को पता नहीं होगी यह चीज, लेकिन 147 million km सन जो है, वो हमारी जमीन से दूर है, 147 million km from the sun हमारी अर्थ दूर है, इसको हम बोलते हैं कि, मतलब यह प्लेनिट को हम क्या बोलते हैं, perhemian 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 उसके बाद and the point at which the planet is farther from the sun is known as aphelion मतनब sun से दूर अगर कोई planet रहा है तो उसका हम क्या बोलेंगे aphelion बोलेंगे 100 billion kilometer sun से होगा और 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 यहां पर जो है वो अगर कोई planet जो है वो sun के sun के नजदीक होगा उसका हम बोलेंगे Aphelion Parahelion माफ कीज़ेगा ठीक है तो यहां पर आप देख सकते diagram आपकी screens पे दिख रहा होगा Parahelion क्या होता है और Parahelion Parahelion का बतब यह हुआ कि सोरज के सोरज ये है और सोरज का नजदीक वाला point Parahelion है और जो आपका Aphelion है वो आपका दूर वाला पॉइंट है second law क्या होता है Kepler's का ये बोलता है law of equal areas a line segment joining a planet a sun sweeps out equal areas in equal time this means that the planet moves faster in its orbit when it is closer to the sun and slower when it is further away मतब in short सिधा भाषा में आसान भाषा में अगर समझाओं तो second law Kepler का क्या बोलता है कि अगर एक object move कर रहा है sun के जब वो sun के नजदीक होता है यहाँ पर ज़रा diagram पर ध्यान दो बोलता है कि sun के नजदीक जब भी कोई object होता है तो वो तेज भागने लगता है और उसके बाद जब sun के दूर चला जाता है तो भाई फिर आइस्ता इस्ता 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 तरह से जब वो चलता है लिकि जैसे ही नजदीक आता है तो पर देज वाद के नजदीक होता है यहाँ से तो फिर slow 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 देज देज वाद के उ dedicated slow slow तो कहने के मतलव यह कि sun जो है वो बीच में है और sun के अरण जो है वो सारे planets घूम रहें दूर जा रहा है तो स्पीड घट रही है तो इसको हम क्या बोलेंगे केपलर सेकंड ला यहां पे देखो यहां पे देखो यह देखे यहां पे थोड़ा समझाने की मैंने डाइग्राम बनाई हुए ताके आपको समझ आए तो यह पहला ला क्या बोला था कि यह जो नजदीक वाला पॉइंट होता है सन के नजदीक वाला उसको हम बोलते है परहीलियन और जो दूर वाला पॉइंट होता है सन के उसको हम बोलते है एपहीलियन और बोलता है सेकंड ला बोलता है कि बाई सन के नजदीक जब जैसे यह आता है तो यह बहुत जदा तेज चलता है और सन स इराउंड जो प्लेनेट्स घूम रहे हैं, चकर काट रहे हैं, जो है, वो गेड़ी मार रहे हैं, तो उसको, वो जो है, वो उसी के बेस्ट, जो है, वो आपके कैपलर्स के दोनुँलाज है, उसके बाद जो है, वो यहाँ पर बतायागerson, जो है, पोर इकफ Legs, ऐसे, जो है इ तो जो थर्ड ला क्या बोलता है ती स्केर इस डारेक्ली प्रोपोर्शल टू किसके एक क्यूब आप दा किसके आपके जो सन है उसके ठीक है थर्ड ला यहां पे देखिये इट इस नोवन एज ला आफ हर्मोनीज यह पूछा जा सकता है आपके पेपर में दोस्तों ला आफ हर्मोनीज इसको बोलते है यह डिस्क्राइब करता है रिलेशनशिप किस-किस के बीच में और्बिटल पीरिट्स आप दा प्लेनेट्स मतलब जो प्लेनेट्स होते हैं जो जितने भी प्लेनेट्स होते हैं जो घूम रहे हैं Sun के अराउंड उनके जो ओर्बिट का पीरिड है वो कितने पीरिड में चल रहे हैं एक तो उसको explain करता है दूसरा उनका semi-major axis और उनके आधे के जो आधे जो axis होते हैं उनको बताता है उनके elliptical orbit के semi-major axis को बताता है इसको हम ऐसे किस से denote करते हैं T square is directly proportional to A का cube ठीक है capital थर्ड ला यहां पे बताया जा रहा है ठीक है यहां पे diagram आप थर्ड ला की देख सकते हैं orbital period यहां पे आपकी information के लिए बताते हैं बाकी similar terms है capital थर्ड ला सेट अपे स्क्यार आप दा अर्बिटल पीरेड आपे प्लेनेट इस डारेट इस डारेट पे पुशेट तो क्यूब आप दा सेमी मेजर एकसिस ठीक है तो यह जो है वो आपका उसके बाद next है आपका gravitational constant क्या होता है तो भाई यह एक value होती है G is equal to 6.67 into 10 edge power minus 11 meter cube kilogram per kilogram per second square तो इसको मतले है fundamental physical constant that plays a crucial role in understanding gravitation and force of gravity मतलब यह जो gravitational constant है यह हमें gravitational के जो force है उसको समझाने में help करता है और gravity की force को समझाने में help करता है बाकी यह एक fundamental constant mature like यह हमारा speed of light constant यह इसी तरह से यह भी एक constant है ठीक है यह हमें gravitational force को help करने में मदद करता है बाकी gravitational force को major करने में help करता है बाकी इसके और भी जो है वो काफी फाइदे हैं तो जो है वो उसके बाद है acceleration due to gravity इसको हम बोलते है small g small g मैं आपको थोड़ा सा अगर short में बताओं तो यह जो है वो यह force up attraction की वज़े से होता है यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब एक body जो है वो earth की तरफ गिर जाती है तो उसके अंदर एक force generate होती है वो बहुत तेजी से नीचे की तरफ गुरती है उसको pull आता है वो उसको acceleration लग जाता है उसके पर accelerate होती है वो body और वो जब वो नीचे गिरती है मेरी बात सुनो जब आप गाड़ी चला रहे हो आपने अपनी गाड़ी चला रहे हो आराम आराम से 40 km प्रती घंटा की speed से आपकी गाड़ी चल रही है जब आपने accelerator बहुत तेज किया बहुत तेज किया और तेज किया आपकी गाड़ी आप चलने लगी 80 km पर आर क्यों क्योंकि आपने उसका जो linear acceleration है वो बढ़ा है अब same यहाँ पे भी है कि भाई अगर एक object आस्मान से गिर रहा है या छट से कोई object गिर रहा है जैसे ही वो गिरने लगता है तो भाई गिरने की वज़़े से क्या होता है वो नीचे की तरफ आता है तो बहुत जादा तेजी से नीचे की तरफ आता है क्योंकि उसके अंदर automatically naturally जो है वो acceleration आ जाता है और उस acceleration को हम क्या बोलते है acceleration due to gravity और उसको denote करते हैं हम g से तो इसका formula क्या होता है भाई यहाँ पे हमें पता है कि Newton's law graduation कि इसके बराबर f is equal to g mm upon r square तो यहाँ पे आप इसके formula बगेरा देख सकते उसकी क्या पता है अच्छा ऐसा unit of acceleration due to gravity is इसका ऐसा unit क्या है meter per second square cgs में centimeter per second square mlt 2 ठीक है gravitational formula concept का formula हमारे पास यह है बाकि इसकी derivation कहां से है इसका बहुत आसान है हमें पता है कि Newton's first law हमारा किसके बराबर होता है second law किसके बराबर होता है F is equal to M into A force किसके बराबर होता है mass into acceleration ठीक है तो उसके बाद हमें यह भी पता है कि force किसके बराबर है mass into gravity क्योंकि जब हम linear motion की बात करते है तो वहाँ पे हमारा force is equal to mass into acceleration काम आता है लेकिन जब हम देखो जब मैंने बताया आपको अभी की object नीचे की तरफ गिर रहा है तो वहाँ पे क्या आ रहा है वहाँ पे आपका gravity का concept आ रहा है तो वहाँ पे linear acceleration नहीं आएगा वहाँ पे acceleration due to gravity आएगा तो अब हम नीचे क्या काम करेंगे यहाँ पे F is equal to M A F is equal to M A यहाँ नीचे क्या है तो F is equal to M G क्योंकि यह भी acceleration है लेकिन यह linear acceleration है यह है G gravity तो हमें gravity की वज़े से use हो रहा है तो इसका हम बोलेंगे M G तो यहाँ पे क्या हो गया F is equal to G M M upon R square यह हमारी equation है तो M G is equal to M G is equal to G M M upon R square यह हमारी acceleration युनिवर्सल लाफ ग्रेटेशन कप यह है अब यह M और यह small M यहाँ से यह small M और यह small M हो जाएगा तो small G is equal to small G is equal to G capital G M upon R square यह इस तरह से हम इसको डिख सकते हैं तो small G किसके बराबर होता है G M upon R square उसकी बात होता है gravitational potential energy बोलता है अच्छा gravitational potential energy यह एक energy होती जो associate होती है object की position पे एक gravitational field में object किस position पे होता है कहां पे होता है तो उस object के अंदर जो energy stored होती है उसको हम बोलते है gravitational potential energy मैंने last episode में last से last episode में बताया था आपको potential energy क्या होती है एक ऐसी energy होती है जो stored होती है और किसमें होती है जैसे मैंने आपका example दी थी कि एक dam होता है dam का water होता है वहाँ पे पानी वो store होता है अगर आप थोड़ा सा dam को खोलोगे तो उसके बाद वो उसके अदर इतनी energy होती है कि वो पूरे area को ओड़ा दे आगे मतब बहा दे वो energy होती है उसके अदर वो energy को हम क्या बोलते है potential energy होते है अब यह पोरे gravitational potential energy मतब यह क्या होती है कि it represents the energy stored in an object due to its height or distance from the earth's surface मतब earth's surface से उपर earth's की surface से height या कुछ distance पे जब कोई object रहा होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं gravitational potential energy बोलते हैं gravitational potential energy आप अब अबजक्ट इसको हम क्या बोलते हैं U is equal to mg h के बराबर होता है उसका formula जो है वो किसके बराबर होता है u g किसके बराबर होता है u g m1 m2 upon r square ठीक है तो चलिए next आगे देखते escape speed इसको हम next topic है आपका escape speed इसको हम escape velocity भी बोलते हैं ये बोलता है कि gravitational force मतलब ये कि ये हमारी जमीन है और ये यहाँ पे पुरा space ये आस्मान है हमने क्या काम करना है जमीन से एक satellite को भेजना है जो space में जाए और हमारी अर्थ को जो है वो अलग-अलग signals भेजे अलग-अलग information पहुँचाए लेकिन problem ये है कि हमारी अर्थ के कुछ area तक area अर्थ का जो है वो क्या है gravitational field है और अगर हम किसी point तक एक object उस object को लेते हैं तो वहां तक ही जाएगा फिर अर्थ इसको वापिस खीजेगी अपनी body की तरफ और ये इसको वापिस लाएगी अपनी gravity की वज़े से लेकिन बो रहा है कि escape अगर हम उस object को ऐसी speed से हम अर्थ के वो उस gravitational field को जो है वो cross कर लेगा तो जैसे ही वो cross कर लेगा तो that means उसके अंदर वो escape speed आ गही है और escape speed की वज़े से जो है वो क्या क्या object ने उस area को जो है वो cross कर लिया और वो escape speed जो है वो आगे निकल गया मतलब ये कि ये एक escape velocity क्या होती है कि earth के कुछ area तक area earth का जो gravitational influence होता है मतलब earth की वज़े से एक force होती है जो objects को जब आप उपर आस्मान में कुछ चीज फैंकते हो वो वापिस आ जाती है तो अब बोलता है जो भी चीज़े आप आस्मान में बेजोगे उपर बेजोगे space में बेजोगे वो वापिस आ जाएंगी लेकिन अगर आप उसके अंदर ऐसी speed या ऐसी velocity डालते हो जिस velocity से ये gravitational जो area है इस earth का उस area को cross करे तो उसको हम बोलते है escape speed मैं उमीद करता हूँ आपको ये concept समझा आ गया होगा ठीक है तो हम इसको लिखते हैं किसके बराबर VE is equal to 2GM upon R VE is equal to VE is equal to 2GM upon R के बराबर होता है बाकी escape speed जो है वो अलग-अलग bodies के अलग-अलग होती है यहाँ पर आप देख सकते हूँ यहाँ पर diagram में मैंने पुरा समझा के दिखाया आपको VE is equal to 2GM upon R इसका होता है इर्थ सेटलाइट बाकी इर्थ के सेटलाइट होते हैं भाई वो किस तरह के होते हैं नैचरल सेटलाइट होते हैं आर्टिपिचल होते हैं नैचरल क्या है हमारी इर्थ का एक सेटलाइट है वो क्या है मौन है यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी अर्थ का moon satellite है artificial satellite जो हम खुद भेजते हैं communication satellite जो हमने भेज़े हैं communicate कराने के लिए तो अलग-अलग Hubble, telescope वगेरा वगेरा ठीक है GPS, global position satellite मतलब मतलब मुझे एक बात बताएं कि आप अपने phone में GPS खोलते हैं location देखते हैं, map देखते हैं, या google अर्थ खोलते हैं, तो आप अर्थ की शकल देखते हो, या किसी area का map देखते हो, तो वो किसकी वज़े से देखते हो, वो आप GPS satellites की वज़े से देखते हो, और वो हमारे एक artificial satellites हैं, जो हमने भेजे हैं उपर, space में उसकी वज़े से, बाकी navigation य वहाँ पे भी, उसमें भी हमारी ये help करते हैं, बाकी earth observation, हमारी earth को observe करने वाले satellites होते हैं, scientific satellites होते हैं, space satellites होते हैं, military satellites होते हैं, वो सारे जो है, हमारी क्या होते हैं, सारे example होती है, satellite की, तो last concept है, आपका आज का, mass और, mass और क्या है, weight, तो mass क्या होता है, mass होता है, दोस्तो, total एक जो matter होता है एक object में total matter, मतलब पूरा का पूरा matter एक object में उसको जो है वो हम mass बोलते हैं, ये एक intrinsic property होती है, तो जो भी object जो है वो दुनिया में आज हमारी एर्थ में होता है, उसका mass कुछ न कुछ होता ही है ठीक है, तो इसका unit जो है to the moon, ठीक है, उसके बाद weight क्या होता है, ये एक external force आप देखें, weight में हमारा gravity का concept आता है, ठीक है यहाँ पर बोलता है कि external force exerted not an object due to gravity gravity के वज़े से एक object के उपर जो external force लगती है, उसका हम क्या बोलते हैं weight बोलते हैं, ये depend करता है object के mass पे, और और strength of the gravitational field के उपर where object is located, ठीक है तो ये जो है वो आपको देखना है बाकि weight किसके बराबर होता है mass into gravitational acceleration ठीक है, तो summary में हमें क्या पता जलता है कि difference between mass और weight क्या है कि ये एक intrinsic property है जो no matter where the object is in the universe, तो ये weight depend करेगा, gravitational field पे बाकि gravitational field पे जो है वो depend करेगा, बाकि mass हर एक object का constant होगा, चाहे आप उसको जमीन पे ले जाओ, चाहे उसको चांद पे ले जाओ, कहीं पे भी ले जाओ, उसका mass जो है वो constant रहेगा तो मेरे दोस्तों ये हमारा आज का जो है वो episode यहीं पे खतम होता है, तो अब हम आपका, class 12th का जो physics है, वो भी start करने जा रहे हैं, बहुत सारे लोग मुझे बता रहे हैं, कि सर आप इतना ज्यादा जल्दी जल्दी इतने बड़े बड़े lectures अप्रोड कर रहे हो, तो भाई दो lectures per day के मुझे नहीं लगता है, ज्यादा है, में एक हफ्ता लग जाए, बट यार हमें, मुझे लगता है, जल्दर जल्दी ये syllabus खतम कर देना चाहें, क्योंकि आगे, और भी बहुत ज़दा syllabus है, reasoning है, maths है, maths है, बाकी, जितना भी syllabus है, वो सारा है, तो आप जो है, वो, ये क्या कहते हैं, वो भी हमें पढ़ना है, तो आ मेरे टेलिग्राम चले अग्जाम काउंसर पे, और वहाँ पे जाके, जो है, वो, ये मिल जाएगा, पीडियाप आपको, नाम जो है, वो पीडियाप का लिखा होगा, जनल साइंस, जनल साइंस, फिजिक्स पार्ट टू, तो बस, इससे आप डाउनलोड करें, तो चले अब के लिए फिलाल इतना ही है, मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।